दोस्तों, आज के इस क्लास में आप लोग का स्वागत है। आज के इस खास क्लास में हम बात करेंगे Bihar board के Hindi 100 marks के बारे में। और आज का जो चैप्टर है हम लोग का गद्य खंड का आठवां नंबर चैप्टर है, जिसका नाम है सिपाही की माँ। इस चैप्टर के सारांश को हम लोग बहुत ही प्यार से अच्छे तरीके से समझेंगे। लाइक अगर आप इस क्लास को देखते हैं तो आपको इस चैप्टर में स्पेशली कोई कहीं से डाउट ना रहे, आराम से आप आपके एग्जाम में अगर बोला जाए कि सिपाही की माँ पाठ के सारांश को लिखे, भावार्थ को लिखे, तो आप आसानी के साथ लिख सकते हैं। इस कदर आपको बताएंगे, इस तरीके से आपको यहाँ पे हम दिए हैं, ठीक है। तो आपको अच्छे से क्लास को देखना है और 5 मार्क्स आपका यहाँ से फिक्स हो जाएंगे अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आती है तो। चलिए तो स्टार्ट करते हैं क्लास को। लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आती हो, ऐसे वीडियोस अच्छा लगता हो तो लाइक कर लीजिएगा। ऑब्वियसली आप ऐसे वैसे वीडियोस को लाइक करते हैं, ये तो आपके पढ़ाई का है। और बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। ये सब क्या है, इंपॉर्टेंट एक चैनल हुआ, एक तरीके से आपका पढ़ाई हुआ, तो ऐसे चैनल्स को आपको ऑब्वियसली सब्सक्राइब करके रखना चाहिए, क्योंकि यहाँ से आपको नॉलेज मिलेगी। अरे थोड़ा बहुत कभी ना कभी आप ऐसे है कि एक तो पहले बात है कि आपको डेली क्लास देखना चाहिए, और एवे कहीं आ, मतलब रे, रेगुलर आप नहीं देख पाते हैं तो कहीं ना कहीं वीडियोज़ आएगा आपके सामने तो आप देख लेंगे। तो ऐसे होगा कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगी। तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और चलिए हम यहाँ पे सिपाही की माँ पाठ को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले बात यहाँ पे ये आती है कि सिपाही की माँ पाठ को लिखे कौन है। तो इसको लिखे कौन है, लिखे हैं अपने मोहन राकेश जी, ठीक है। मोहन राकेश जी की यहाँ पे तस्वीर भी है, यही इस पाठ की आ, मतलब आ, पाठ के लेखक हैं। और उसके बाद जो है इनका मतलब जन्म कब हुआ था, ये सवाल बहुत खास है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि मोहन राकेश जी का जन्म कब हुआ था। तो इनका जन्म 8 जनवरी 1925 को हुआ था। वही इनके निधन के बारे में बात करें तो इनका निधन 3 जनवरी 1972 को हुआ था। कहाँ पे इनका जन्म हुआ था, तो 8 जनवरी 1925 को अमृतसर पंजाब में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। तो ये लेखक के बारे में आपको याद रखनी है कि मोहन राकेश जी का जन्म कब हुआ था, निधन कब हुआ था और जन्म स्थान क्या है, मतलब कहाँ पे इनका जन्म हुआ था। तो ये कुछ तीन चार चीजें आपको याद रखनी है। अब चलिए यहाँ पे सारांश से देखना स्टार्ट करते हैं, समरी को समझना शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला हमारे पास यहाँ पे पंक्ति क्या आती है, सबसे पहला पंक्ति हमारे पास यहाँ पे इस तरीके से आपके एग्जाम में बोला जाए, सिंपल सी बात है, मोहन राकेश द्वारा लिखित सिपाही की माँ पाठ के सारांश को लिखे तो आपको ऐसे स्टार्ट करनी है अपने बोर्ड परीक्षा के कॉपी में लिखना। मोहन राकेश की प्रस्तुत मार्मिक रचना में निम्न मध्य निम्न मध्य वर्ग की एक ऐसी माँ बेटी की कथावस्तु प्रस्तुत है जिसके जिनके घर का इकलौता लड़का सिपाही के रूप में द्वितीय विश्व युद्ध के मोर्चे पर बर्मा में लड़ने गया है। देखिए, मोहन राकेश की प्रस्तुत मार्मिक रचना में निम्न मध्य वर्ग की एक ऐसी माँ बेटी की कथा वस्तु प्रस्तुत है जिसके घर का इकलौता लड़का सिपाही के रूप में द्वितीय विश्व युद्ध के मोर्चे पर बर्मा में लड़ने गया है। देखिए, मोहन राकेश के द्वारा यहाँ पे सिपाही की माँ पाठ को लिखा गया है, जिसमें ये चर्चा किया गया है मध्यवर्गीय परिवार के माँ और बेटी की कथा वस्तु, उसके बारे में ये बताया गया है कि जिसका बेटा इकलौता बेटा, जिस माँ की इकलौता बेटा अपने घर से दूर द्वितीय विश्व युद्ध की लड़ाई में बर्मा पर लड़ने गया है, उस दृश्य को यहाँ पे मोहन राकेश जी दर्शाए हैं। वह अपनी माँ का इकलौता बेटा और विवाह के लिए तैयार अपनी बहन का इकलौता भाई है। वह जो है अपने माँ का इकलौता बेटा है, सिर्फ एक बेटा है और अपनी बहन का जिसका विवाह होने वाली है उसके इकलौता भाई है। उसी पर घर की पूरी आशा टिकी हुई है। घर में जितना भी कमाई वगैरह का चीज साधन है सब उसी से पूर्ति हो पाती है, मतलब उसी पर पूरा घर टिका हुआ है। आगे देखिए यहाँ पे क्या है। आगे यहाँ पे कहा जा रहा है कि वह लड़ाई के मोर्चे, वह लड़ाई के मोर्चे से कमाकर लौटे तो बहन के हाथ पीले हो सके। अगर वो जहाँ लड़ने गया है, अगर वहां से लड़ के लौटेगा, कमा के आएगा, तब जाके जो उसकी बहन है, बहन का हाथ पीला हो सकेगा, ठीक है, शादी वो कर पाएगी। माँ एक देहाती भोली स्त्री है, बहुत ही भोली वो है, माँ हमेशा भोली और प्यारी ही होती है। तो माँ जो है ना उस देहाती और भोली स्त्री है और यह वह यह नहीं जानती कि बर्मा उसके गांव से कितनी दूर है और लड़ाई कैसे, किनसे और किस लिए हो रही है। देखिए, माँ उसकी बहुत ही देहाती भोली स्त्री है, उसको ये भी नहीं पता कि लड़ाई किससे हो रही है, काहे हो रही है, क्यों हो रही है, और मतलब ये आखिर जो है कितनी दूर है बर्मा उसके गांव से, तो उसको ये भी चीज़ नहीं पता है। आगे देखिए क्या है, उसका अंजाम ऐसा भी हो सकता है कि सब कुछ खत्म हो जाए, ऐसा वो सोच भी नहीं सकती। देखिए, उसको तो ये भी नहीं पता है कि ऐसा वो जगह लड़ने गया है दूसरे विश्व युद्ध में कि वहाँ पे ये भी हो सकता है कि सब कुछ उसका खत्म हो जाएगा। आ, तो आ, उसकी माँ तो ये कभी सोच भी नहीं सकती है ये सब चीज़, ठीक है। माँ और छाया की तरह आ, उसके उससे लगी बेटी <coughs> के भीतर की वह आशा जो बेटे से जुड़ी हुई है अनेक रूप रंग ग्रहण करती है। देखिए, माँ और छाया की तरह जो माँ के पीछे हमेशा लगी रहती है, आ, जो आ, उसकी बेटी जो है, ठीक है, माँ और उससे छाया की तरह लगी बेटी, उसके मन में बहुत अलग अलग प्रकार की आशाएं रहती है, बहुत ही मतलब अनेक प्रकार की रंग रूप ग्रहण करती है। क्योंकि आप खुद ही सोचो, मतलब जो एक इकलौता बेटा, इकलौता भाई अगर कहीं दूर लड़ने के लिए गया है तो उस परिवार के ऊपर में क्या चल रहा होगा, क्या मानसिकता होगा, क्या उस समय दिमाग में घूम रहा होगा। तो ये सब चीज़ यहाँ पे बहुत ही मार्मिकता से वो दिखाए हैं। आगे देखिए आपको कैसे लिखना है, उसकी संपूर्ण नाटकीयता और रंग संभावनाओं का लेखक ने ऐसे उद्घाटन किया है कि रचना के अंत में एक विषाद मन पर अस्थायी प्रभाव छोड़ जाता है। देखिए सही बात है, इस नाटक को ना ऐसा रंग संभावनाओं से लेखक ने उद्घाटन किया है, इस तरीके से यहाँ पे शुरुआत ही किए हैं, सारी चीज़ों को बताए हैं कि मन पर एक बहुत बड़ा असर छोड़ जाती है। ये जो पाठ है अपना, ये नाटक जो है बहुत ही अस्थायी प्रभाव एक छोड़ जाती है। बिस्नी जो कि बिस्नी जो है, बिस्नी कौन है? ये जो है मतलब जो सिपाही जो है उसी की माँ है, ठीक है, उसी का यहाँ पे नाम है, उस वही इसका इसी का एक लौता बेटा जो है बर्मा पे लड़ने गया है, तो उसका नाम क्या है? माँ की नाम है बिस्नी, ठीक है। बिस्नी मोहन राकेश द्वारा लिखित सिपाही की माँ शीर्षक एकांकी का प्रमुख महिला पात्र है, प्रमुख ये महिला पात्र है मोहन राकेश के सिपाही की माँ का, ठीक है। एकांकी के शीर्षक से ही यह स्पष्ट होता है कि बिस्नी केवल मानक की माँ नहीं है बल्कि आ, किसी भी सिपाही की माँ है। देखो यहाँ पे नाम से पता चलता है ना कि सिपाही की माँ, सिपाही की माँ मतलब हर सिपाही हर लोगों की माँ है। तो बिस्नी सिर्फ आ, मानक की माँ नहीं है, मतलब बिस्नी का जो बिस्नी जो है वो माँ है, और जो इसका इकलौता बेटा है उसका नाम क्या है? उसका इकलौता बेटा का नाम है मानक, ठीक है। तो याद रहेगा बिस्नी जो है ना मतलब मुख्य पात्र में है, महिला के पात्र में बिस्नी, और उसका इकलौता बेटा जो है बर्मा पे लड़ाई करने के लिए गया है, उसका नाम है मानक, ठीक है। तो यहाँ पे ये है, आगे देखिए कैसे लिखना है। सिपाही की माँ का गुण उसमें तब दिखाई पड़ता है, उसकी माँ में बिस्नी में तब दिखाई पड़ता है सिपाही की माँ का गुण जब वो स्वप्न में अपने सिपाही बेटे मानक और एवं दुश्मन सिपाही के लड़ते हुए देखकर विचलित नहीं होती, ठीक है। मतलब वो जो है जब सपना देखती है, स्वप्न देखती है अपने बेटे और एक दुश्मन सिपाही से लड़ते हुए, और वो उससे बहुत ही ज़्यादा विचलित नहीं होती, बल्कि वह हर हाल में अपने बेटे को मानक बेटे मानक जो है, उसका बेटा जो है मानक, उसको दुश्मन सिपाही से बचाती है। हर हमेशा वो चाहती है कि मेरा बेटा उस दुश्मन सिपाही से बच जाए, ठीक है, वो उसको नहीं मार पाए, ठीक है। और जब उसी का सिपाही बेटा दुश्मन सिपाही को मारना चाहता है, जब इसी का बिस्नी की ही बेटा जब है वो इकलौता बेटा जो है वही अगर दुश्मन सिपाही को मारने के लिए चाहता है तो तो यह कार्य भी उसे कतई पसंद नहीं, और वो भी उस बिस्नी को, उसकी माँ को ये भी नहीं पसंद कि उसका भी बेटा किसी और की हत्या करे, दुश्मन सिपाही की। वह दृढ़तापूर्वक अपने मानक को दुश्मन सिपाही को आ, मारने से रोकती है, एकदम पूरा सख्त मना करती है कि नहीं बेटा, नहीं बेटा, उसको मारना नहीं है, ठीक है। वह मानक से कहती है कि यह भी हमारी तरह गरीब आदमी है, ये भी हमारी तरह गरीब आदमी है, जैसे तुम अगर कमा के लाओगे तो अपनी बहन की शादी हो पाएगी, मतलब हाथ भी ले करवा पाओगे, तो हर चीज़ तुम पे टिकी हुई है, हम लोग गरीब आदमी हैं, तो उसी तरीके से ये लोग भी गरीब आदमी हैं। जिसका आगे यहाँ पे बताया गया इसकी माँ इसके पीछे रो रो कर पागल हो गई है।
इसके घर में बच्चा होने वाला है, यह मर गया तो इसकी बीवी फांसी लगाकर मर जाएगी। यहाँ बिस्नी का चरित्र सबकी माँ के रूप में पाठक के सामने आया है। सही बात है, वो अपनी बेट जब सिपाही जो है, दुश्मन सिपाही इसके बेटे को मार रहे मार रहा था, तब भी बिस्नी जो है ना रोकना चाह रही थी कि हर हाल में अपने बेटे को ये बचाना चाहती थी। लेकिन जब इसी का बेटा दुश्मन सिपाही पर भारी पड़ा, जब उसको मारने लगा तो बिस्नी को ये भी नहीं पसंद था। बिस्नी फिर भी रोकती है और बोलती है कि नहीं बेटा, इसको मत मारो, ये भी हमारी तरह गरीब आदमी है और इसके भी बच्चे हैं, बच्चे होने वाले हैं, माँ इसकी रो रो कर पागल हो गई है, अगर ये मर गया तो इसकी बीवी जो है फांसी लगाकर मर जाएगी। तो यहाँ पे आपको क्या नज़र आता है कि बिस्नी सिर्फ मानक की माँ नहीं बल्कि हर सिपाही, हर लोगों की माँ है। तो यहाँ पे ये चीज़ बताया गया, वह केवल मानक की माँ नहीं, वह सबकी माँ है। सही बात है, वह किसी के बेटे को नहीं आ, मरता देखना चाहती, आ, वह सही अर्थ में एक माँ है। ठीक है, वह किसी भी बेटे को मरते हुए नहीं देखना चाहते, किसी के भी बेटे को मरते हुए नहीं देखना चाहते, आ, वो खुद के बेटे के साथ में किसी और के भी बेटे को मरते हुए नहीं देखना चाहती। और आ, मतलब आ, यह सही अर्थ में एक माँ है और वह सही अर्थ में जो है बिस्नी एक माँ है, सच्ची माँ है। इसलिए यह कहना उचित है कि बिस्नी के मातृत्व में किसी भी सिपाही की माँ को ढूंढा जा सकता है कि बिस्नी का जो स्नेह है, जो प्रेम है हर लोगों के लिए, उसमें किसी भी सिपाही की माँ को ढूंढा जा सकता है। आगे देखिए कैसे लिखना है, आगे आपको इस तरीके से लिखना है, इस कदर आपको लिखना है। मोहन राकेश के सिपाही की माँ एकांकी नाटक में ऐसे बहुत से दृश्य उभर कर आते हैं, उभर कर सामने आते हैं, जिसमें रंग संयोजन या निर्देशन का सफल प्रयोग हुआ है, जिसमें बहुत अच्छे तरीके से सारे किरदारों को बहुत सही से यहाँ पे दर्शाया गया है। कई दृश्य इतने मार्मिक हैं कि वे बहुत देर तक मन मस्तिष्क पर अपनी आवाज़ छोड़ छोड़े बिना नहीं रहते। बहुत सारे चीज़ें हैं जो आपके मन मस्तिष्क पे ऑब्वियसली वो चल रहा होगा, जो आगे चैप्टर में पीछे जो हुआ है, मानक की माँ जो बिस्नी रोकती है, ये सारा चीज़ मार्मिक प्रसंगों द्वारा एक से बढ़कर एक दृश्य उभर कर बेचैनी पैदा कर देते हैं। जहन में चिंतन की रेखाएं साफ दिखाई पड़ती है। तो यहाँ पे ये तो है ही ना कि जो मतलब आप चैप्टर पढ़े हैं इसमें आपको क्या लगा, हर किरदार को बहुत ही खूबसूरती से व्यक्त किया गया है। जैसे मानक जो बिस्नी की एकलौता बेटा है, जो लड़की है, जो उसकी बहन है, उसकी हाथ पीले होने वाली है, दुश्मन सिपाही, सबको बहुत ही प्यार से यहाँ पे मोहन राकेश जी दर्शाए हैं। सभी रंग भाव को बहुत अच्छे से यहाँ पे प्रयोग किए हैं, सफल प्रयोग किए हैं। और सही है कि मतलब ये चैप्टर ऐसा है ना कि मतलब हम लोग के मन पे, हम जितने भी पाठक हैं, आप पाठक हैं, हम भी पढ़ रहे हैं, तो ऐसा है ना कि हम लोग के मन पे एक बहुत ही गहरा असर छोड़ता है, जो सच में ऐसा है कि जिस पे हम लोग सोचेंगे कि है ना कि मतलब मानक की माँ कितनी अच्छी थी कि मतलब वो जो है मानक को भी मरते हुए नहीं देखना चाहती है, जबकि दुश्मन सिपाही को भी मरते हुए नहीं देखना चाहती। तो मानक की माँ जो बिस्नी है सही अर्थ में एक माँ है और इस चैप्टर में मोहन राकेश जी बहुत ही प्यार से, बहुत ही खूबसूरती तरीके से यहाँ पे दर्शाए हैं। होप आपको यहाँ पे ये पूरा सारांश समझ में आ गया होगा। एक बार आप इस वीडियो को पूरा शुरू से एक बार देख लीजिएगा, आपको समझ में दोबारा एक बार अच्छे से आ जाएगी। इसको कॉपी में आराम से वीडियो को रोक रोक के नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि ये सारांश बहुत इंपॉर्टेंट है और ऐसे सारांश सिपाही की माँ जैसे इंपॉर्टेंट चैप्टर आपको ऑब्वियसली पता होना चाहिए। और जितना हमें हो सका उतना आसान बना के हम आपके सामने दिए हैं। पसंद आया अगर हो तो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा, कैसा आपको पढ़ाने का तरीका मिल लगा। आप इस चैनल के बारे में हमें बता सकते हैं नीचे कमेंट करके। आप लोग का कमेंट ऑब्वियसली हम पढ़ेंगे। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर लीजिएगा। ऐसे ही आप बहुत सारे पोस्ट को लाइक करते हैं फेसबुक पे, यहाँ पे, वहाँ पे। अपना पढ़ाई से रिलेटेड चीज़ों को ऑब्वियसली आपको थोड़ा सा ज़्यादा इंक्रीज करना चाहिए कि मतलब नहीं, जो चीज़ आपको आ, मतलब आगे आगे फ्यूचर आपका सही चीज़ आ, सही आगे डायरेक्शन में ले जाए ले जिससे आप जा सकते हैं, उस चीज़ को अगर आप इंकरेज करते हैं तो आपको आगे वो बहुत सपोर्ट मिलेगी। जैसे आप इस वीडियो को अगर लाइक करेंगे, आपके लिए हम बहुत सारे ऐसी वीडियोस ऑब्वियसली डेली लाते चलेंगे जिससे आपकी पढ़ाई और अच्छी होगी। और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन निश्चित रूप से ऑन कर लीजिए ताकि जितने भी वीडियोस यहाँ पे हम देते चले ना, हर वीडियोस को अगर आप देखते चलेंगे आपकी हर सब्जेक्ट की तैयारी एक बेहतरीन ढंग से कंप्लीट हो जाएगी आपके आने वाले बोर्ड परीक्षा के लिए। तो निश्चित रूप से आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और हम लोग अगले क्लास में मिलेंगे बहुत ही प्यार से, फिर अगले चैप्टर को देखेंगे। ठीक है, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।